आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम nagarsangram में। यूपी nikaychunav को लेकर सरगर्मियां तेज हो चुकी हैं। मात्र शेष पहले चरण की वोटिंग के लिए 4 दिन बचे हुए हैं। वहीं दूसरे चरण की वोटिंग 11 मई को होगी। 13 मई को रिजल्ट घोषित कर दिए जाएंगे, जिसके बीच सभी पार्टियां अपनी दावेदारी ठोक रही हैं। सभी पार्टियां जी तोड़ के मेहनत कर रही हैं। पार्टी से लेकर प्रत्याशी तक अपनी जी तोड़ मेहनत दिखा रहे हैं। सभी दावेदार अपने पक्ष में मतदान कराने को लेकर जनता से अपील करते हुए देखे जा रहे हैं। जनता के बीच जाकर उनका समर्थन ले रहे हैं। इसी बीच nagarsangram में आज हमारे साथ Anita Pal हमारे साथ जुड़ेंगी, जो कि Shankarpurwa Ward द्वितीय से सपा प्रत्याशी हैं। वरिष्ठ समाजसेवी रामू पाल की पत्नी है, जो कि आज हमारे साथ nagarsangram में अभी थोड़ी देर में जुड़ेंगी। आपको बता दें कि इन्होंने जनता के बीच एक अलग छवि बनाई हुई है। जनता का इन्हें भरपूर समर्थन मिल रहा है। निवर्तमान पार्षद हैं अनीता रामू पाल और इसी बीच हमारे संग nagarsangram में वो अभी जुड़ेंगी। तो वरिष्ठ समाजसेवी रामू पाल की पत्नी है Anita Pal, जो कि उन्होंने अपनी एक अलग छवि बनाई हुई जनता के बीच। हमेशा उन्होंने जनता की मदद की है, गरीब असहायों की मदद की है। इसी बीच जनता से उन्हें खासा जनाधार भी मिल रहा है। जाके वो जनता के बीच में अपना समर्थन ले रही हैं। जनता उन्हें पसंद भी करती है। बता दें कि निवर्तमान पार्षद हैं अनीता रामूपाल, जो कि अभी थोड़ी देर बाद हमारे साथ जुड़ेंगी। Shankarpurwa Ward द्वितीय से समाज सेवी भी हैं। बता दें कि सपा प्रत्याशी हैं। रामू पाल ने अपनी अलग पहचान बनाई है। उनकी पत्नी Anita Pal, जो कि एक समाज सेवी हैं, वो जनता के बीच में जाकर उनके दुखों को बांटा है। कोरोना काल जैसे चुनौती में उन्होंने बहुत ही जनता का साथ दिया है। Anita Pal जी, बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम nagarsangram में आपका।
जी मैम।
अनीता जी, आप तक मेरी आवाज जा रही है क्या?
आ रही है आवाज़।
आवाज़ आ रही, मैं बोल रहा हूँ रामपाल उनका पति।
रामू पाल जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है prime TV में।
आज nagarsangram में आप लोग आए, यहाँ सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद और जो है बहुत बहुत आभार आप लोगों का कि आप लोगों ने हमें जो है जनता के बीच में बात रखने का मौका दिए हैं।
रामू पाल जी, हमारे दर्शकों को सबसे पहले आप अपने राजनीतिक करियर के बारे में बता दीजिए, कैसा रहा है अभी तक का सफर आपका?
मैं रामूपाल, राजनीतिक कैरियर में 2 बार मैं पार्षद रहा हूं और एक बार मेरी पत्नी Anita Pal पार्षद रही हैं। अब फिर Anita Pal प्रत्याशी हैं और जनता के बीच में हम लोग हमेशा बने रहते हैं, जनता के काम करते रहते हैं। जनता हमें बड़ा सहयोग, बड़ा स्नेह, बड़ा प्यार देती है और यही हमारा राजनीतिक शुरुआत है।
सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि आपकी पत्नी जो है सपा प्रत्याशी हैं और क्या कहना चाहेंगे आप इनके लिए?
ये देखिए, Anita Pal हमारी पत्नी जो है, जो सपा प्रत्याशी है, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने हम पे विश्वास जताया और उन्हें फिर प्रत्याशी बनाया। पहले मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा और आभार है हमका। और हमारे क्षेत्र की जनता Anita Pal जी से भी और रामू पाल जी से, दोनों लोगों से बड़ा स्नेह और बड़ा प्यार करती है और बहुत अच्छा रिस्पांस हम लोगों को दे रही है। घर घर जा रहे हैं, कोई बेटा बोलता है, कोई भाई बोलता है, कोई बहन, हम लोगों की बहनें मिलती हैं, माताएं मिलती हैं, बड़ा प्यार मिल रहा है।
रामू पाल जी, अपने क्षेत्र में, अपने वार्ड में कौन कौन सी अभी भी कमियां आप देख रहे हैं जिसको आप जीतने के बाद तुरंत कराना चाहेंगे?
देखिए, हम अपने वार्ड में सबसे बड़ी कमी एक देख रहे हैं, एक कोको कोला गोडाउन से RKBK motor तक नाला जाता है, जिससे बरसात के दिनों में बहुत ज़्यादा समस्या हो जाती है। उस नाले का हम लोग चुनाव जीतने के बाद प्राथमिकता यही रहेगी कि उस नाले का निर्माण कराएंगे। दूसरा, गायत्रीपुरम में जल भराव हो जाता है, जहां हमने पार्क बनवाया है, तो वो मैकाले तक नाला बना हुआ है, मैकाले से लेकर कुर्सी रोड तक हम लोगों को नाला का निर्माण कराना है। और मुख्य रूप से अपने वार्ड में हम लोगों को जल निकासी पे अपनी काम करना है।
सबसे पहले आपकी प्राथमिकता क्या रहेगी अपने वार्ड में जीतने के बाद अगर जनता का समर्थन मिलता है, आपको क्या लगता है कि यही सबसे पहली प्राथमिकता मेरी रहेगी?
देखिए, जनता के बीच में जाने के बाद ये हम लोगों को पूर्ण विश्वास हो चुका है और पूरा तरह हम लोग आश्वस्त भी हैं कि हमारी जनता अब के हमको बहुत अंतराल से चुनाव जिता रही है। मतलब जितना हम लोगों ने सोचा नहीं उससे ज़्यादा मतों से हम लोग चुनाव जीतेंगे। और प्राथमिकता यह है, जैसे हमारे क्षेत्र में काफ़ी लाइटें चोरी हो गई हैं, लोगों के घरों के सामने अंधेरा है। सबसे पहले चुनाव जीतने के बाद उन लाइटों को लगवाना और सफाई व्यवस्था जो हमारी प्राइवेट कंपनी कर रही है उसके द्वारा बहुत चरमर हो गई है, उस व्यवस्था पे हमको लगना है। पहले सफाई व्यवस्था, कूड़ा निस्तारण और लाइटों का काम, ये तुरंत तत्काल हम लोग प्रभाव से काम कराएंगे। उसके बाद जो बची हुई रोडें हैं और नाले को हमने बताया है, इन नालों पे हम लोग लगेंगे सर जो है।
रामू पाल जी, स्वास्थ्य और शिक्षा एक बड़ा अहम मुद्दा होता है, इसको लेकर क्या कुछ करना चाहेंगे आप?
देखिए, स्वास्थ्य के लिए मैं बता दूं कि हमारे वार्ड में कोई स्वास्थ्य केंद्र नहीं था। हम लोगों के बड़े प्रयास के बाद हमारे वृद्धाश्रम के पास एक जो है CSC जो है बनाई गई, पास हुई थी, लेकिन वो मिनी CSC बनी। आज प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र वहाँ पे चल रहा है, MBBS doctor बैठते हैं और जो है वार्ड में बढ़िया हम लोगों ने स्वास्थ्य व्यवस्था कराई कि गरीब जो हमारे असहाय लोग हैं कि आके वहाँ दवा ले सकते हैं, वो हम लोगों ने व्यवस्था करा दी है। आदिल नगर में प्राथमिक स्वास्थ्य जो आदिल नगर में प्राथमिक विद्यालय है, प्राथमिक विद्यालय में जो बच्चे जिन लोगों गरीब लोगों के, झुग्गी झोपड़ी वालों के या हमारे जो असहाय लोग फीस नहीं दे सकते उनके लिए सरकारी स्कूल वहाँ बनाया गया है, उनको वहाँ व्यवस्था दी जा रही है।
मेरा सवाल अगला रहेगा Anita Pal जी से। अनीता जी, आप महिला हैं, जब महिलाओं के बीच में जाती हैं तो महिलाएं कौन सी ऐसी बड़ी समस्या है जो आपको बताती हैं कि ये हमारे क्षेत्र में है?
महिलाएं हमको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दे रही हैं और हमको बहुत प्यार से बुला रही हैं, बहुत प्यार दे रही हैं। हमारे क्षेत्रवासी हमको बहुत प्यार कर रहे हैं।
जी अनीता जी, आप एक महिला हैं तो महिलाओं और बेटियों के लिए क्या कुछ करना चाहेंगे अपने क्षेत्र में?
महिलाओं के लिए जो भी योजनाएं आएंगी हम उनके लिए करने के लिए तैयार रहेंगे।
जी रामूपाल जी, आपसे जानना चाहेंगे कि जब आप जनता के बीच जा रहे हैं, उनके बीच अपने लिए समर्थन कैसा देख रहे हैं? आप चुनावी मैदान में हैं तो आप अपने प्रतिद्वंदी के तौर पर किसको देख रहे हैं?
हमारे प्रतिबंधी कोई नहीं है, हमारी क्षेत्र की जनता स्वयं चुनाव लड़ रही है और वो स्वयं फैसला करेगी।
जी
हम तो ये मान के चल रहे हैं, जब क्षेत्र में हम जाते हैं हमारे क्षेत्र की जनता से, तो हमें यही मिलता है कि भाई ये मोहल्ला मत देखिए, आप दूसरे मोहल्ले जाइए, यहाँ तो हम आपके हैं ही हैं, जहाँ आपका गड़बड़ हो।
जी
और जब हम वहाँ पहुँचते हैं तो वहाँ भी हमको लगता है वो लोग कहते हैं कि आप वहाँ चले जाइए। तो इसलिए हमारा प्रतिबंधी कोई है ही नहीं। हम लोग क्षेत्र की जनता जो है ये डिसाइड करेगी कि कौन कितने मतों से जीतेगा और प्रतिबंधी की जो कोई जमानत किसी की नहीं बचेगी। ये मैं जनता से खुद मैं अपील करूंगा। मैंने अगर 15 साल से जनता की सेवा की है तो जनता उसका जवाब स्वयं देगी। ये देश की सरकार नहीं है, प्रदेश की सरकार नहीं है, ये मोहल्ले की सरकार है। तो इसलिए जनता मोहल्ले की सरकार को चुनेगी और देश प्रदेश की सरकार को नहीं चुनेगी। यही हमारा नारा है, यही हमारा जनता से अपील है कि भाइयों और बहनों, एक 15 साल से अगर हमने एक पैर पे खड़े होकर सेवा की है तो उसका आने वाली 4 तारीख को घर से निकलकर पहले पहले मतदान फिर जलपान, और उसी में दिखा दीजिए कि रामू पाल ने अगर आप संग खड़े रहे हैं तो रामू पाल को और Anita Pal को भारी मतों से विजयी बना के हम लोगों के बीच में भेजिए। और फिर मैं जो है 14 तारीख से Shankarpurwa Ward द्वितीय 42 नंबर में मैं फिर हर घर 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 जाके उनसे फिर मिलने का काम करूंगा।
रामू पाल जी, इस बार भी आप चुनावी मैदान में जा रहे हैं, प्रमुख एजेंडा क्या है आपका?
जी
प्रमुख एजेंडा क्या है इस बार के चुनाव में आपके लिए?
जी,
जनता के बीच आप किस एजेंडे के साथ?
हमारे लिए एजेंडा क्या है? जनता की सेवा करना है।
जी
जो का
बताइए, बोलिए।
हाँ, मेरा एजेंडा देखिए, ये काम का एजेंडा है, काम का है। मैंने बताया ना आपको, नाले हैं, साफ सफाई व्यवस्था नहीं, कूड़ा निस्तारण की व्यवस्था नहीं, इसी पे ये हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं।
रामू पाल जी, बहुत सारी ऐसी सुविधाएं, मूलभूत सुविधाएं होती हैं कि जो सरकार के तरफ से दी जाती हैं, वो जनता के बीच नहीं पहुंच पाती हैं। क्या कहना चाहेंगे आप इसको?
देखिए, हम लोग जो भी सरकारी व्यवस्थाएं सरकार की तरफ से आती हैं, हम लोग उसका प्रचार प्रसार करके जनता बीच में भेजने का काम करते हैं। और मेरा एक ऐसा कार्यालय है कि 15 सालों में शायद उस कार्यालय में कभी ताला लगा हो, और सुबह 6 बजे से लेके रात के 12 बजे तक हर व्यक्ति वहाँ कोई ना कोई आपको बैठा मिलेगा, चाहे कोई निवास लिखाने आए, चाहे कोई जात लिखाने आए, चाहे जिस काम, चाहे योजनाओं के बारे में जानकारी लेने के लिए आए। और जिस दिन से मैंने कार्यालय खोला था सन 2006 में, और 2023 आ गया, आज तक उसमें ताला नहीं लगा है।
बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं, पीएम आवास को लेकर लोग शिकायत करते हैं, उन्हें शौचालय नहीं मिला है, पीएम आवास नहीं मिला है, इसके लिए आप क्या कुछ करना चाहते हैं?
काफी कुछ योजनाएं होती हैं, जैसे हम लोग जनता
जी
करेंगे कि जो लोगों।
नहीं, हम लोग कोशिश ये करेंगे कि फिर जो लोगों को नहीं मिल पाया है उनसे डोर टू डोर बताया जाएगा, उनको इसका लाभ दिलाया जाएगा।
रामू पाल जी, आप समाजवादी पार्टी से हैं और अभी तक आपका सफर कैसा रहा और कैसा महसूस करते हैं आप?
देखिए, हमारा जन्म ही समाजवादी पार्टी में हुआ था। 1993 से हम समाजवादी पार्टी में हैं, उससे पहले भी हमारे पिताजी वगैरह रहे हैं। और बीच में आदमी जो है कार्यक्रम इधर उधर होते रहते हैं। हम लोग 1993 में हमारे यहाँ से चुनाव लड़ रहे थे, माननीय विधायक जी और माननीय हमारे स्वर्गीय नेताजी टेढ़ी पुलिया चौराहे पे आए थे, तब हम लोगों ने पाल समाज की तरफ से उनको चुनाव में 51,000 रुपये का पाल समाज की ओर से प्रेम भेंट दिया था। तब से हम लोग समाजवादी हैं। ये कोई कहे आज के हम समाजवादी हैं, कल के समाजवादी हैं, ये नहीं है। हमारे पास 1993 का, चाहे वो राज बब्बर जी को हमने चुनाव लड़ाया हो, चाहे वो हमारे भगवती सिंह जी रहे उनको चुनाव लड़ाया हो, चाहे राजेंद्र यादव जी हैं उनको हमने चुनाव लड़ाया हो, तो हम लोग समाजवादी, पूर्ण रूप से समाजवादी हैं और जीवन भर समाजवादी ही रहेंगे।
जी। रामूपाल जी, शहर में देखा गया है जल भराव की बहुत बड़ी समस्या रहती है, उससे कई बीमारियां भी पनपती हैं, उसके लिए आपको क्या कुछ करना चाहिए, क्या लगता है कि इसमें?
मैंने आपको पहले ही बताया कि हम लोग इस बार सबसे ज़्यादा जो फोकस और ज़रूरी मतलब काम करेंगे वो जल निकासी पे ही करेंगे।
जी जी।
के लिए सबसे बड़ी समस्या जल निकासी। रोड तो चाहे 10 दिन बाद बने, 2 महीना 4 महीना बाद बने, जल निकासी की व्यवस्था बढ़िया हो जाए। और इसके लिए आपको मैं जानकारी दूंगा कि लोग हमारे यहाँ एक आलोक दुबे मार्ग है, डबल टावर वाली रोड कहलाती है, वहाँ 5 इंजन लगा के हम लोग पानी निकालते थे। उस इंजन से यहाँ पानी आता था, उस इंजन से यहाँ पानी। आज हमने कंचना बिहारी से लेके SBP तक नाला का निर्माण कार्य हमने कराया था, जो है BSP government में, बहुत बड़ी, जिससे अब जल भराव होता तो है लेकिन घंटा 2 घंटा बाद खत्म हो जाता है। लेकिन जिस दिन हमारा मैकाले से लेके कुर्सी रोड तक नाला बन जाएगा, उस दिन हमारा उस रोड, उस वार्ड का पानी हमारे वार्ड में नहीं आ पाएगा। हमारे यहाँ जल भराव की समस्या आधी खत्म हो जाएगी।
जी। रामूपाल जी, युवा जो होते हैं देश का भविष्य हैं, युवाओं के लिए आप क्या कुछ अलग करना चाहते हैं?
देखिए, युवा हमारे देश का भविष्य है और मैं युवाओं का तहे दिल से स्वागत करता हूं कि वो आए और हमारे संग जुड़े भी हैं, और मैं आए और हम लोगों का समर्थन करें और हम लोगों के साथ जुड़ें। और युवाओं के लिए जो हमसे भाई जो सरकारी योजनाएं आएंगी वो तो हम लोग दिलाएंगे, इसके अलावा जो हम लोगों से हो सकेगा उन युवाओं की हम लोग मदद करना चाहेंगे। जो कोई बच्चा पढ़ने वाला है, अगर किसी कारणवश वो अच्छी शिक्षा नहीं प्राप्त कर पाता है तो मैं उससे ज़रूर कहूँगा, और इससे पहले भी मैंने कई बच्चों को ही मदद की है, मैं उनसे चाहूँगा कि वो हमसे ज़रूर पर्सनली मिलें।
जी। रामूपाल जी, prime TV के माध्यम से अपनी प्यारी जनता के लिए आप क्या कुछ कहना चाहेंगे?
अपनी हम प्यारी जनता के लिए यही कहना चाहेंगे कि भाई 4 तारीख को सुबह सुबह सब लोग पहले मतदान करें, फिर जलपान करें और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में निकल के सब लोग मतदान करें। उस मतदान करेंगे तो अपना अधिकार वो जानेंगे। आपका ये मतदान ऐसा अधिकार है कि सब कुछ यही बदलता है। आप लोग मतदान करने जरूर जाइए और मतदान करिए। उसके बाद ये भी ध्यान रखिए कि 15 सालों से 10 साल आपके भाई ने सेवा की है, आपके बेटे ने सेवा की है, और अब आपकी
अभी आपकी बहू आपके बीच मैदान में है, Anita Pal को भारी से भारी समर्थन देके और बहुत लंबे अंतरों से जिताइए, जिससे कि लोग जान जाए कि हम लोगों ने अगर सही मन से सेवा की है तो आप उसका सही मन से जवाब दीजिए।
Anita Pal जी, आप क्या कुछ कहना चाहेंगे अपनी प्यारी जनता से?
ये हमारी जनता से अब क्षेत्रवासियों से प्यार भरा नमस्कार करती हूँ और हमको इस पे पूरा भरोसा है कि हमारी ये जनता नहीं है, मेरा परिवार है। ये परिवार हमको जरूर विजयी बना के भेजेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का prime TV से जुड़ने के लिए और जनता का समर्थन देने और उनका हर काम पूरा करने के लिए आपने जिस तरीके से बताया है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो हमारे साथ है Shankarpurwa Ward द्वितीय से सपा प्रत्याशी Anita Pal, जो कि इस बार समाजवादी पार्टी से Shankarpurwa Ward द्वितीय से प्रत्याशी हैं। बता दें कि लखनऊ के Shankarpurwa द्वितीय वार्ड से प्रत्याशी हैं Anita Pal, जो कि समाज में उन्होंने एक अलग छवि बनाई है। इस बार वो फिर आज के लिए nagarsangram में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।